हेलो दोस्तों आज हम कड़ी पकोड़ा बनाएंगे इसमें हमने दोग प्याज कट करके रखी हैं थोड़ा लसुन ये चार लाल मिर्च मेथी दाना लाल मिर्च पाउडर हल्दी और थोड़ा नमक ये आधा कटोड़ी बेसन है ये एक लीटर हमने छाज लिया है ये पकोड़ी बनाने के लिए बेसन लिया है इसमें मैंने दो चमच बेसन थोड़ा पानी और थोड़ी लाल मिर्च नमक और हल्दी मिक्स किये हैं अब हमने ये छोटी छोटी पकोड़ियां तल लिया है अब हमने ये छाज में बेसन मिक्स कर दिया है अब हमने कड़ाई में थोड़ा तेल मेती दाना लाल मिर्च एड़ किये हैं और ये प्याज देखिए अब हमने इसमें प्याज लहसुन जो कट करके रखी होते हो इसमें डाल दिये हम इसे अच्छे से चलाएंगे और हम इसे जब तक भूनेंगे जब तक ये गुलाबी रंग का ना हो जाए देखिए ये गुलाबी रंग का हो गया है ह़िए हैं कि हम इप पुछे से भून लिया है अब हमने इसमें हल्दी डाली है और अब थोड़ी वह लाल मिर्च कि इसको अच्छे से मिक्स करो है अच्छे से हमें इसको मिक्स करना है अब जो मनें नमक लियान था अब इसमें हमें ये च्छाज डालनी है कड़ाई में देखे इसको दीरे-दीरे से डालना होता है इसको सासा चलाते भी रहना है ताकि कड़ी फटना जाए इसका फटने का डर बहुत जाता रहता है इसको हमें कम से कम 5-10 मिनट तक इसको ऐसे ही कंटीनियो चलाना होगा देखे हमारी कड़ी बनके तयार है यह हमने इसमें पकोड़ियां भी मिक्स कर दियें अब हम इसमें थोड़ा गरम मसाला मिक्स करेंगे अब हमारी पकोड़ा कड़ी बनके तयार है झाल